दोस्तो अगर इस cover को देखकर आप वीडियो में आए हैं ना तो बिल्कुल सही जंगा आए हैं इस वीडियो में आपको मिलेगा concept, basic और advanced level शर्त यह हैं कि आप पूरा सीखना चाहते हैं मेरे साथ end तक बने रहें इस वीडियो में सुआगत है आप सभी का आपके अपने चैनल परसेंटेज का बिल्कुल basic बताने जा रहा हूं आपको अगर नहीं आता तो अच्छी बात है इस वीडियो के बाल आप सीख लोगे और अगर आपको आता है फिर तो और ही अच्छी बात है कि आपका revision हो जाएगा तो अब ध्यान से मेरे साथ बंद जाई है विल्कुल होता है पर और दूसरा होता है सेंट अब अगर हम पर का मतलब समझें ट्रांसलेशन समझें तो वो निकलता है प्रती यानि हर एक में से ठीक एच और सेंट जो वर्ड बना है ये बना है सेंचुरी से सेंचुरी वर्ड आपने बहुत सुना होगा क्रिकिट में युद होता ह के या सेंचुरी सो सालों का समों मतलब group of hundred जो है वो?" कहलता है तो century कि से सेंच जैंट है इसका मतलब बनेगा आपका hundred यानी सो तो अगर हम percent का मतलब समझे न तो percent का मतलब निखलेगा प्रती तो यानि हर सो में में से सो में से जो भी लिया गया है वह उतना है ये है उसका कंसेप्ट के परसंटेंज होती है अब आन ले जीए मैंने आप कहा के 20 परसंट तो इसका मतलब होगा कि सो में से 20 ठीक है अगर मैंने आपसे कहा 75 परसंट यानिна आपके 75 ब्रसंट मेंसे 75 घर आहे किसी से इस तरह से percentage बनती है अच्छा अब आप मुझे बताइए कि अगर आपके कितने 200 में से 50 आए तो यह कितना परसेंट बनेगा अब इसको बताइए अगर नीचे 100 था तो तो इसी था अब यहाँ पर देखी क्या हो गया 200 हो गया और हमने सीखा है percentage जो होती है हर 100 में से होती है तो इसकी भी डिवाज 2 से कर देंगे तो यह हो जाएगा 25 तो हर 100 में से जो है वो 25 हिस्सा है तो इसका मतलब यह जो percentage कितनी है 25 बटा सो यानि 25 परसेंट है तो इस तरह से यह परसेंटेश का बिल्कुल बेसिक एक आईडिया हमने लिया है कि परसेंटेज होती क्या है आई यह अब जानते हैं कि हम किन-किन तरीकों से percentage निकाल सकते हैं बहुत सारे तरीके में आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं आप करता है कि आप उस प्रॉल्म को किस तरह से लेते हैं और किस तरह से उसके तो पहला तरीका हम सीखने जा रहे हैं डायरेक्ट मल्टिप्लिकेशन मेथड इसमें आप डायरेक्ट मल्टिप्लाइब करेंगे और परसेंटेश निकल के आजएगी जी हाँ इतना ही आसान है यह तो यहाँ पर एक एक जामपल के लिए आपको समझाने के लिए कि हम माल लेत से जिरो से जिरो कट जिरो से जिरो कट चार टीना बारा आपका आनसर प्रेडिशनलर अब उसको और जल्दी कैसे करेंगी या देखिए अगर नंबर में 20 है तो वो दो जीरो तो ऑल्रेडि सो के 20 से कट ही जाएंगे तो आपको क्या करना है toc आपको निकालना है 25 परसेंट निकालना है तो कैसे निकालेंगे 25 कितने होते हैं 75 होते हैं आगई परसेंटेज क्या आगई जी नहीं है गलत आंसर है अब क्या करना है आपको जीरो एक ही है तो एक जीरो ही कट पाएगा सो का और दूसरा जीरो बचेगा ना उसके बदले का इसमें एक पॉइंट लग जाएगा तो 57.5 इसका अंसर आएगा तो इस तरह से आपको देखना है कि जीरो अगर दोनों है तो दो जीरो पूरे-पूरे हट जाएंगे डारेट नंबर की मल्ट परसेंट और फॉर्टी टू बैल इसका आपको बीस परसेंट निकालना है ठीक है तो बैल इस दूनी होते हैं चुरासी तो हमारा एक पॉइंट फॉरा डारेट आंसर आ गया ठीक है एक जिरो से हमने एक पॉइंट लगा दिया है तो इस तरह से अगर इस टाइप की सिंपल अ POR आगे आपको समझाओ तो व्याल इस होते हैं तो इसका सर चौरासी हो सकता था इसका आग्ता इस पूइंट फॉरा नंबर है क्या इसने इसूपोन प्र सकता है नहीं हो सकता ना तो चौरासी हमने से हाँ पर नहीं माना और आज सो चालिस भी नहीं हो सकता इसलिए डीel 4. पॉइंट आए गए आइगा यह अगर आप जल्दवाजी में दो के बाद लगा दो तो भी गलत हो जाएंगा कि वह नहीं तो यहां से आपका अंदाजा देंगे तो यह तोथ है अगर सिंपल जिसमें जीरो है अब माल लीजिए परसेंटेज कुछ ऐसी आ गई कैसी आ गई के 65 परसेंट ओफ 85 ठीकि जो एक्जाम में आती है नॉर्मली आप 65 परसेंट निकालने आपको 85 का अब यहां पर आपको हमने सिखाया कि मल्टिप्लाइ कीजिए अब आपको क्या 85 की मल्टिप्लाइ करनी ली है उनको हम जल्दी कैसे सॉल्फ करेंगे उनसे हम कैसे खेलेंगे तो पहला था डायेट मैट्रिक्लिकेशन में अब हम आते हैं दूसरे में जिसमें हम इस टाइप के नमबर की परसेंटेज निकालना सीखेंगे तो दूसरे में तरफ मतलब तुकड़े कर देने का तरीक हैं कैसे निकालेंगे देखिए आप इसके तुकड़े करके भी निकाल लेंगे दोनों से करवाओंगा जो आपको इजी लगे आप उससे सॉल्फ कर लेना याद कुछ भी नहीं करना रटना कुछ भी नहीं सिर्फ समझना है देखिए एक बात बताईए क्या हम इस 65 को 60 प्ल काम और बढ़ गया काम बढ़ा नहीं है स्मार्ट स्टुडेंट ना कॉंपिटिटिव में ऐसे ही करते हैं वो डारेक्ट नहीं करेंगे 65 निकालेंगे आप इसको जल्दी कैसे निकालेंगे देखिए चैनिंग चोवन यह आगया आपका इसका सिक्स्टी परसेंट मुल्टि आपने 65% कि यह था परसंटेश को स्पिलिट करने का आईए दूसरा वह सिखा देता हूं आपको क्या नम्बर को स्पिलिट करके कैसे निकालेंगे तो हमारी जो परसंटेज रहेंगी वह तो 65 भी रहेंगी आव हमने क्या किया लिए अब नमबर को टोड लिए है नाइंट को आप किस तरह से तोड़ सकते हैं फंड्रेड माइनस तैन कि अगर आप उस नंबर का हंड्रेड निकाले पर्सेंट और उसे 10% माइनस कर दें तो आ जाएगा तो देखिए 65 का हट का हंड्रेड तो पैसर ही होगा और पैसर का कशावन आएगा तो आप नंबर करो करो आपका आंसर सेम कर सकते तो पचास परसेंट करता है कि आप कैसे घेलना सीखते हो तो आपना परसेंट ना दश्बूत करते हैं अब हम उसको प्रैक्टिस में लाकर स्पीड बढ़ाएंगे कि स्पीड कैसे बढ़ाएंगे जितनी प्रैक्टिस कर लेंगे आई यह प्रैक्टिस करते हैं आप और हम एक साथ ठीक है तो यहां पर हमें 51% निकालना है इसका 50% एक परसेंट और निकालना है एक परसेंट के लिए दो के बात पॉइंट लगा देते हैं परसेंट परसेंट निकालना है घबराने के कोई बात नहीं है अब आप सोची हाँ पर देखिया आप इसको देखियो आव और खेल सकते हैं आप इसको 50 जमानों भी लिए सकते हैं 50% निकाले नौं परसेंट निकाले या उससे आसान है आप इसको 60-1 भी तो लिख सकते हैं ना कि 60% निकालने के लिए आपको अरे सर आपने 60% का कहां बताया कोई बात ने आपको 50 का बताया है ना उससे निकाल लो तो देखी 50% होता है आधा 45 का आधा आधा आप करेंगे तो 45 का आधा होता है साड़े 20 ठीक है यह हो गया आधा इसमें 10% और एक कर दो 10% के लिए हमने एक के बाद पॉइंट लगा देंगे तो साड़े 4 हो गया इसका 10% 50% 10% 60% निकल गया 25 पाचवपा 10 का 0 आस्ति लगा चार दो चोड़ेक 7 और 27 आगे इसका 60% 1% माइनस कर दो तो 1% के लिए क्या 27 में से 0.45 माइनस करेंगे तो यहां पर आएगा 55 और एक यहां पर कम हो जाएगा तो 26.55 इसका 60% निकल के आजाएगा आपकी प्रेक्टिस के ओपर डिपेंड़े आप भी खेलने लगेंगे परसेंटेस से ही आईए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं जितने कर लेंगे उ 20 परसेंट को अगर हम निकालेंगे तो क्या आएगा है से वन अपॉन फाइब मतलब पांस से डिवाइड कर दो तो 20 परसेंट आ जाएक निकल के अगर ऐसे भी नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं आप 10 परसेंट दो बार जोड़ लो तो इसका दस परसेंट है बीच में खुए बात नहीं एक परसेंट दो एक परसेंट क्या होगा इसका पॉइंट चीक्स पूर ठीक पोइंट इसका आप दो निकाल सकते हैं आपकी बैसिक के लिए बेडिए करता है कि वो कितनी तेज है परसेंटेश से निकालना आप चीक जाएंगे देखिए इसको भी करते हैं तो हम कर सकते हैं क्या 50 जमाइक कर सकते हैं तो 4550 आधा कर दो तो 400 का आधा होगा 250 225 निकालो तो 10 परसेंट का आधा 5 परसेंट होता है ठीकि 10 परसेंट का कितना होगा जीरो हड़ जाएगा तो तो यह ट्रिक बहुत मज़ेदार है अगर आप इससे खेलना सीख गए तो क्यों बड़िबन करता है यह कोई शौट ट्रिक नहीं है यह आपका तरीका कि आप प्रॉब्लम्स को किस तरीके से देखते हैं तो जिस तरीके साब देखेंगे उस्सी तरीके सा आंसर लेकर तो यहां पर हमारे पास पॉइंट वाले अगर परसेंटेज आ जाए तो इसको भी करना इसी वीडियो से जाओगे आप कहीं और जाने की जरूरत नहीं है तो देखिए यहां पर क्या कर सकते हैं 1245 का साड़े 15% माइनस 1458 का साड़े 12% कितना होता है इसको देखिए कैसे सॉल्फ करेंगे वही मेथट लगेगा जो हमने अभी तक सीका है साड़े 15% निकालना है तो कोई दिक्रत नहीं कि 10% निकालो पांस निकालो और आधा परसेंट निकालो तो बाराइस पिंतालिस का दस परसेंट निकालने के लिए एक पॉइंट लगेगा तो एक सो चौबिस पॉइंट पांच हो गया ठीक है फिर हमें क्या करना है पांच प 25 25 तो यह हो गया इसका पांच परसेंट अब हमें आधा परसेंट और निकालना है आधा परसेंट के लिए एक परसेंट निकालना जरूरी है और एक परसेंट को निकालने के जरूरत नहीं यह वह हमें पता यह दो के बाद पॉइंट लगाओगे तो एक परसेंट निकल के आ जाएगा तो हमें 12.45 का 1% इसका आधा करना है तो 12 का आधा करेंगे आप 6 हो जाएगा ठीक है और 45 का आधा कर देंगे तो 2 दूनी 4 और फिर 12 से 2 दूनी 4 ठीक है आगे जाने के जरूरत नहीं है बस हो गया हमारा तो यह हो गया कितना 10% 5% आधा परसेंट तीनों को जोड़ लेते हैं पांच और दो साथ पांच और दो साथ और दो नो पॉइंट का पॉइंट चार दो च्छे और च्छे बारा का दो हासिल लगा एक दो रहेक तीनों और एक का एक तो इधर की जो पार्ट है वह सॉल्व हो के आगे हमारा 192.97 यह हो गया अ अब ऐसे ही उदर आते हैं अच्छा उदर साले 12 परसेंट यह तो हमने सी के रखा है साले 12 मतलब 25 पर्चन का आधा या फिर वन वाई एट एक बटा आठ साले 12 होता है तो आप इसकी आठ से डारेक डिवाइडी कर दीजी इसका भी आंसर निकल के आ जाएगा तो इसको आठ से काटते हैं जाएगा पहले आठ एकम आठ छे बचेगा इधर जाएगा 65 अठ्थू अठ्थू चॉसेट आपके ठीके एक बचा अठ्थारा बन गया आठ दूनी सोला बचेगा दो पॉइंट लागे जीरो तारेंगे बीस हो जाएगा आठ दूनी सोला और फिर आठ पंज 40 तो यह हो गए इसकी डिवाइड अब आपको क्या करना है बस इनको माइनस करना है ना तो माइनस कर दो इसको इसके नीचे लिखो यहाँ पर और इसको माइनस कर दो आपका आंसर पक चुका है मतलब आ चुका है साथ मैंसे दो पांच गया दो बचेगा नो मैंसे साथ बच ठीक है यह हमारा सही आंसर तो देखा आपने अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से देखा है ना तो लंबी लंबी कैलकुलेशन भी परसेंटेज की आप सॉल्व कर सकते हैं आईए दोस्तों कुछ कोशन ऐसे उठाते हैं जो एक्जाम में पूछे जा चुके हो ठीक है उससे कैसे करेंगे ठीक है इसको जानेंगे हम तो पहले हम इस पार्ट को सॉल्व करते हैं सिंपल करते हैं चौसट का आधा होता है 32 तो यह हमने डिवाइड इट वाइट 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 कर दिया हमसे पूछा गया है कि 160 का रूट कितना परसेंट जो है वो 32 होता है अब कैसे कर दिवाइड कर दीजी बाद वाले को तो इसको डिवाइड करेंगे और इसकी परसेंट भराने की लिए इसकी हंड्रेट से मल्टिप्लाइड कर दीजिए जिरो से जिरो कट 16 दूनि 32 और यह वाला जिरो कूट के लग गया यहां तो आंसर निकल की आ गया 20% मतलब 160 का ठीक है 20% जो है वो 32 है ठीक है यह आया है लेकिन हमारा जो हमसे पूछा था वो पूछा था कि कितने रूट परसेंट यह तो बिना रूट के 20 है ना 20 जो है वो बि आप रूट क्या करेंगे आप एक ऐसा नंबर यहां चूज करना है कि जिसका रूट 20 हो तो बीस किसका रूट होता है बीस होता है चार सो का रूट ठीके 400 तो इसका जो आंसर आएगा ना वह 400 आएगा अच्छा देखिए मज़े की बात क्या है कि ऑप्शन में घुमाने के लि किया लेकी नहीं मेरे दोस्तों मेरे प्यारे प्यारे साथियों इसका पूर्टी होगा क्योंकि हम स्वी 40 होगा क्योंकि 400 का जो रूट होता है नंवो 20 होता है अभा इसको सॉल्ख करेंगे तो आ जाएगा देखिक 15 segments पर सेंट जो है वो 32 होता है रूट फोर हंडेट का मतलब हो गया 20 इसका 20 पर सेंट जो है वो 32 होता है तो इसका जो सही आंसर है तो थोड़ा सा हमें सोचना है और वही बात जो मैं कहे रहा था कि आप को यह से देखना है कि आप किस तरह से खेल सकते हैं आई यह कुछ और कुछ लेते हैं हमारे पास है साड़े तीन सो का 66% प्लस कितना 1256 का पांच बटा आठ होगा ठीक है यह कोशन कर सकते हैं तो दोनों पार्ट को लेते हुए चलेंगे साथ साथ सॉल्व करेंगे तो पहले अगर हम इधर करें तो यहां पर का का मतलब मल्टिफ्लाई हो दिए तो आपको पता ही होगा ना तो हम आठ से पहले बाराद दुशपन को डिवाइट करेंगे तो यह जाएगा आठ एकम आठ ठीक ही इसमें चार बचेंगे वह 455 बन जाएगा आ बहुत आसाने क्या कर सकते हैं 66 अप निकाल सकते हैं परसेंट जमा 10 जमा पांच परसेंट जमा एक परसेंट ज्यादा है कि टाइम नहीं लगेगा ताइम कम लगेगा 50 अधा होता है तो आधा कर दो साड़े 300 का आधा होता है लिए भी टीज तौर दो टीजिजिन के लिए एक जीरो हटादो तौद स्वाइब कर दो है और एक पर्सेंट के लिए लिए दो के बाद ऌटो साहले तीरी मिली सबको जोड़ना जाएगा दौटे स्वार्ज़िछ लगाए ऐस अधर का अगया की फिर किस्व ल गा grants Yep के साथ जमा में कुछ है जिसकी वेलियों में निकाल नहीं एक्स लिख लिए उसकी जंगा और इदर इसकी मल्टिप्लाय भी कर लेते हैं पांच पंच पंचे पच्छिस और तीन अथा इसका रधासिल लगा दो पांच एकम पांच और दो साथ साथ सू पिच्यासी और एक्स में प्लस में ता इसकी वेलियू आजाएगी 5 में सेымडिख दो गया पांच नवेग C-554 तो देखा आपने बड़े-बड़े question भी percentage के simplification वाले solve हो जाएंगे, basic अगर आपने सीख लिया है इस वीडियो को देखकर, तो वीडियो ध्यान से नहीं देखियो, अभी भी pause करके पीछे जाके दुबारा देखकर आ जाओ, बहुत सही मौका है आपके लिए percentage से खेलना सीखन के लिए, दोस्तों यहाँ पर कुछ question आ चुके हैं, एक दो, अब आप इसको ज़रा से try कीजिए और comment करके बताईए, ताकि हमें पता तो लगे कि हमने इतनी महने से वीडियो बनाईए, आपको कुछ आया या नहीं आया, वीडियो पसंद आई हो तो like करें, comment करके बिलकुल बताएं, कि yes sir, I can understand, मुझे आ गया है, समझ में मैं समझ सकता हूँ, और आप इस वीडियो को share करें, क्योंकि बहुत से लोगों को concept नहीं पता होता, इसी लिए वो questions पे अटक जाते हैं, ताकि उनको concept clear हो और basic clear होगा, तो फिर वो आपने exam में थोड़ा सा effort लगा कर अच्छ आर सरके साथ,